अस्सलाम वालेकुम, welcome to fusion foods with Ruhi. अगर आप वही के वही सालन और सब्ज़ी खा के बोर हो गए हैं ना, तो कुछ नया ट्राई करें। आज मैं आपके साथ कॉन्टिनेंटल डिनर की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें chicken steak, mash potato और स्टर फ्राई वेजिटेबल्स है। ये बनाने में बेहद ही आसान है और खाने में बहुत ही मज़ेदार। तो चले इस आसान सी रेसिपी को किस तरह से बनाया जाता है वो भी देख लेते हैं। इसके लिए मैंने चिकन के ब्रेस्ट लिए हैं, तो मैंने दो ब्रेस्ट लिए थे चिकन के, जिसमें से इस तरह के पतले पतले मैंने स्ट्रिप्स कट कर लिए हैं। जितने पतले हो सके ना आपसे उतने पतले इन्हें कट कर लें। मैंने दो ब्रेस्ट में से टोटल आठ इस तरह के पीसेस निकाले थे। ये बहुत ही पतले हैं, इसीलिए बहुत ही आसानी से और जल्दी से गल जाते हैं। इसे मैरिनेट करने के लिए यहाँ पर मैं एक टेबलस्पून विनेगर ऐड कर रही हूँ और साथ ही एक टेबलस्पून सोया सॉस ऐड कर रही हूँ। विनेगर और सोया सॉस इसमें टेंडराइज़र का काम करता है, जिससे चिकन बहुत जल्दी गल जाती है। यहाँ पर एक टीस्पून ऑनियन पाउडर है, एक टीस्पून गार्लिक पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर, एक टीस्पून चिली फ्लेक्स और एक टीस्पून ही नमक है। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और ये मसाला है ना, ये हमें चिकन को लगाना है। तो सारा मसाला ऐड करके हमें चिकन को बहुत अच्छी तरीके से इसे रब करना है। अगर आपके पास गार्लिक पाउडर और ऑनियन पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह लहसुन की पेस्ट एक टीस्पून और एक टीस्पून ही प्याज की पेस्ट भी ले सकते हैं। हमें फ्लेवर देना है इसमें लहसुन और प्याज का, तो आप उसकी पेस्ट बनाकर भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो सारे मसाले को चिकन को दोनों तरफ से बहुत अच्छी तरीके से इस तरह से मलते हुए हमें लगाना है। इस तरह का मसाला लगाकर आप चाहे तो ओवरनाइट भी फ्रिज में रख सकते हैं। अगले दिन जब भी, भी आपको बनाना हो तो ये फ्रिज में से निकालें और इसे फ्राई कर दें। जिस तरह से आगे मैं आपको प्रोसेस बताऊंगी बिल्कुल उसी तरीके से, या आप इसे राइट अवे भी बना सकते हैं। बचा हुआ सारा मैं मसाला इसमें ऐड कर रही हूँ। ये मसाला बहुत ही फ्लेवरफुल है। तो इस तरह से सारे चिकन के पीसेस को बहुत अच्छी तरीके से मसाला लगा के मैं बस इसे दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी। ये मैरिनेट होता है तब तक हम आलू बॉईल कर लेते हैं मैश पटेटोज़ के लिए। तो यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के मैंने आलू लिए हैं, जिसे मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। इसे हमें बॉईल करना है। तो यहाँ पर सफिशेंट पानी डाल के आधा टीस्पून मैंने नमक ऐड किया है और इसे हम बॉईल होने के लिए रख देंगे। आलूओं को दूसरे गैस पे बॉईल होने के लिए रख देते हैं जब तक हम चिकन फ्राई करने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो अंडे लिए हैं जिसे मैं बीट कर रही हूँ।
और इसी के साथ मैंने दो कप मैदा भी लिया है, जिससे हम क्रिस्पी कोटिंग करेंगे चिकन की। तो अंडों को अच्छी तरीके से फेंट लेना है। आपके चिकन के पीसेस बड़े हैं ना तो इस तरह का थोड़ा सा बड़ा बर्तन ले ताकि पीस इसमें अच्छी तरीके से डिप हो जाए। तो यहाँ पर मैं पहले हल्का सा उसे मैदे में कोट कर लूँगी, एक्स्ट्रा मैदा हम झटक लेंगे और उसके बाद इसे अंडे में डिप करेंगे। जो एक्सेस अंडा है ना, उसे भी हमें झटक कर लेना है और उसके बाद दोबारा से हमें मैदे में इसे कोट कर लेना है। और इस बार हम मैदे में इसे अच्छी तरीके से कोट करेंगे और एक्स्ट्रा मैदा इस तरीके से झटक कर निकाल देंगे। और इसे हम शैलो फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर क्वार्टर कप के जितना मैंने एक पैन में तेल लिया है और मीडियम टू लो फ्लेम के दरमियान फ्लेम रख के हमें इन पीसेस को फ्राई करने हैं। इसी तरीके से हम दूसरा चिकन का ब्रेस्ट भी मैदे में डिप करके उसके बाद अंडे में डिप करेंगे और उसके बाद दोबारा से इसे मैदे में डिप करेंगे और एक्स्ट्रा मैदा झटक के हम इसे शैलो फ्राई करेंगे। बहुत ही कम तेल में ये इतने सारे पीसेस हमारे फ्राई हो जाएंगे और बहुत ही क्रिस्पी इसकी कोटिंग बनेगी। तो जो भी एक्स्ट्रा मैदा है इस तरीके से झटक के हमें उसे हटा देना है और उसके बाद तेल में शैलो फ्राई करना है। तो आपका पैन जितनी भी बड़ी या छोटी साइज़ का है आप उस हिसाब से इसमें पीसेस अरेंज कर लें। मैं एक साथ तीन तीन करके पीसेस इसमें फ्राई कर लूँगी। तो ये बहुत ही पतले पीसेस हैं तो बहुत जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। बस पाँच पाँच मिनट हर साइड से इसे फ्राई करना है। पाँच मिनट एक साइड और पाँच मिनट बस दूसरी साइड से इसे फ्राई करेंगे। अच्छा सा सुनहरा रंग आ जाने पर इसे हम तेल से निकाल देंगे। ये बहुत ही जल्दी बनने वाली डिश है, बहुत लजीज बनती है और बहुत ही कम टाइम में बन जाती है और खाने में भी बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो रेगुलर मील से हटकर कभी-कभी इस तरह की रेसिपीज़ भी ट्राई करें तो सब बहुत ही खुश हो जाएंगे। तो इस तरह से जब इसे दोनों तरफ से अच्छा सा सुनहरा रंग आ जाए ना, तो हम तेल से इन्हें निकाल देंगे और इसी सेम तरीके से बाकी के सारे पीसेस भी हमें फ्राई करके लेने हैं। तो सारे पीसेस मैं इसी तरीके से फ्राई करूँगी और ये मेरे सारे चिकन स्टेक्स फ्राई हो गए हैं। इन्हें मैं साइड में रखती हूँ जब तक हम इसके लिए बहुत ही मज़ेदार सॉस बनाकर तैयार करेंगे। तो उसी सेम तेल का मैं यूज़ करूँगी क्योंकि इसमें चिकन के बहुत अच्छे से फ्लेवर्स है। इसमें बस एक्स्ट्रा मैं एक टेबलस्पून बटर ऐड कर रही हूँ और जो मैदा हमने यूज़ किया था ना, उसी का बचा हुआ मैदा मैं दो टेबलस्पून इसमें ऐड कर रही हूँ। बेसिकली हम इसमें वाइट सॉस बना रहे हैं, लेकिन ये बहुत ही फ्लेवरफुल वाइट सॉस होगी। तो बटर के अंदर मैदे को हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। दो से तीन मिनट हम इसकी भुनाई करेंगे ताकि मैदे की रॉ स्मेल ख़त्म हो जाए।
मैदा जब भुन जाए ना तो इसमें हम एक कप के जितना पानी ऐड करेंगे। और इसी के साथ यहाँ पर मैं एक मैगी की चिकन क्यूब ऐड कर रही हूँ। इससे सॉस में फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो ये आप ज़रूर से ऐड करें अगर आपके पास है तो। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा आपकी सॉस में। इसी के साथ हम इसमें आधा कप दूध भी ऐड करेंगे। दूध ऐड करने से ये सॉस बहुत ही क्रीमी बनती है, बहुत ही रिच टेक्सचर आता है इस सॉस को। और बस इन दोनों चीज़ों को हमें मिक्स करके इसे एक राइट कंसिस्टेंसी तक पकाना है। इस सॉस को हमें थिक करना है, इसे अच्छी तरीके से बॉईल देना है और मैं बताती हूँ आपको हमें इसे कितना थिक करना है। तो ये देखिए इस तरह से जब हम स्पून पे लेना और बीच में फिंगर लगाए तो ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाना चाहिए, इतना ही थिक करेंगे और गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। यहाँ पर हमारे आलू भी अच्छी तरीके से बॉईल हो गए हैं। इसका जो पानी है ना, ये हम ड्रेन करके लेंगे और इसी सेम बर्तन में हमें आलूओं को मैश करना है। आलू जब गर्म होना तभी हम इसे मैश करेंगे और इसे बिल्कुल पेस्ट की तरह मैश करना है। आलूओं में कोई भी लम नहीं रहने चाहिए। mash potatoes ऐसे भी खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं और इस तरह से जब हम बना के Chicken Steak के साथ खाते हैं ना तो ये एक कंप्लीट मील हो जाता है हमारा। तो आलूओं को हमें बहुत अच्छी तरीके से मैश करना है और गरम-गरम में ही मैश करना है हमें। आलू जब अच्छी तरीके से मैश हो जाए तो इसमें मैं दो टेबलस्पून बटर ऐड कर रही हूँ। आलू की गर्मी की वजह से ये बटर इसमें अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाएगा और मिक्स भी हो जाएगा। तो अब चमचे की मदद से मैं इसमें बटर को अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कि कितना स्मूथ और क्रीमी ये आलू अभी से बन के तैयार हुआ है। इसके बाद इसमें मैं क्वार्टर टी स्पून के जितना नमक ऐड कर रही हूँ और क्वार्टर टी स्पून ही मैं इसमें काली मिर्चों की पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। नमक हमने आलूओं को बॉईल करते टाइम भी ऐड किया था, तो इस टाइम पर आप थोड़ा सोच समझ कर ही नमक ऐड करें।
बस इन चीज़ों को हमें आलूओं में अच्छी तरीके से मिक्स करना है। और इसी के साथ यहाँ पर मैं क्वार्टर कप के जितना दूध ऐड कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसमें क्वार्टर कप की जितनी फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। दूध या क्रीम डालने से इसका टेक्सचर और भी क्रीमी और मज़ेदार होता है। तो दूध डालने के बाद भी हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है। ये दूध आलूओं के साथ बहुत अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाता है और कहीं से भी आलू आपको गीला गीला नहीं लगेगा, बल्कि बहुत ही क्रीमी इसका टेक्सचर आएगा। ये देखिए कितना क्रीमी हमारे ये mash potato बन के तैयार हुआ है। यहाँ पर मैं एक स्लाइस चीज़ का भी ऐड कर रही हूँ। ये डालना टोटली ऑप्शनल है। डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, लेकिन आप ना डालना चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो जब ये आलू गर्म होना तभी इसमें चीज़ भी ऐड करें, ताकि आलू की गर्मी से चीज़ भी अच्छी तरीके से इसमें मिक्स हो जाए और मेल्ट हो जाए। तो ये देखिए, ये बड़ा मज़ेदार सा mash potato भी हमारा रेडी है। इसे कवर करके हम साइड में रखेंगे और सबसे लास्ट में हम स्टर फ्राई वेजिटेबल्स बनाएंगे। तो यहाँ पर एक छोटे से पैन में मैं क्वार्टर टीस्पून के जितना बटर ले रही हूँ और इसमें मैं एक कप की जितनी मिक्स वेजिटेबल डाल रही हूँ। ये मेरी फ्रोज़न वेजिटेबल्स है जो ऑलरेडी कुक्ड होती है, तो बस हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट में इसे स्टर फ्राई करूँगी। वेजिटेबल्स आप अपनी पसंद से भी ले सकते हैं और आप बटर की जगह चाहे तो एक टेबलस्पून इसमें ऑलिव ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। तो ये ऑलरेडी कुक्ड वेजिटेबल्स है, तो बस दो से तीन मिनट ही हम इसे स्टर फ्राई करेंगे। चुटकी भर इसमें नमक ऐड करेंगे और बस हमारी ये स्टर फ्राई वेजिटेबल्स भी तैयार हो गए हैं। आपको अगर ऐसा लगे कि ये सब तैयारी करते हुए आपके चिकन स्टेक्स थोड़े से ठंडे हो गए हैं तो ओवन में मिनिमम हीट पर उन्हें दस मिनट के लिए रख दे तो एकदम क्रिस्पी वो दोबारा से बन के तैयार हो जाएंगे। तो बस दो से तीन मिनट इसे फ्राई करके हम गैस से रिमूव कर देंगे। तो चले इसकी सर्विंग करते हैं। तो मैंने प्लेट में एक साइड पे मैश पटेटोज़ रखे हैं, एक साइड पे वेजिटेबल्स रखे हैं और इसी के साथ मैंने चिकन भी सर्व कर दिया है। और जो हमने क्रीमी सॉस बनाई थी ना, वो सॉस इसके ऊपर ड्रिज़ल करेंगे। तो ये बहुत ही क्रीमी और बहुत ही यूनिक आपकी chicken steak mash potatoes की रेसिपी बन के तैयार होगी। कभी-कभी इस तरह का कुछ अलग खाना भी बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे फीडबैक भी ज़रूर दीजिए। And thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।